तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने samsung galaxy में Split Screen View और Pop-up View में किसी भी ऐप को खोल, खोल पाएंगे, वो भी सिंपली एक सेकंड में, आप बोल सकते हैं क्विकली। बहुत ही आसान तरीका बताने वाला हूं जो कि अभी रिसेंटली one UI 5.0 में इनेबल किया गया है। बहुत ही शानदार तरीके से आप क्विकली कोई सी भी ऐप में हो, आप Split Screen View और Pop-up View में उसको फट से ओपन कर पाएंगे। आगे आपको बताने वाला हूं। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल जरूर Subscribe कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा देना ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने samsung galaxy में न्यू Split Screen View में खोल पाएंगे बहुत इजीली, या फिर बोल सकते हैं इजीली और क्विकली कैसे अपने मोबाइल में Split Screen View में और Pop-up View में किसी भी ऐप को खोल पाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा रहा हूं, लाइक मैंने ये गैलरी खोल ली। गैलरी खोलने के बाद मुझे इसको Split Screen View में करना है, तो मैं सिंपली यहाँ से दो, दो ये फिंगरप्रिंट करके ऊपर करूंगा तो आप देखेंगे ये सीधा सीधा Split Screen View में ओपन हो चुका है। आप देख सकते हैं कितनी क्विकली और कितनी इजीली मैंने यहाँ पर इसको कर लिया है। और अगर मान लो मुझे इसको ऐसे ही Pop-up View में खोलना है तो मैं यहाँ से नीचे करूंगा तो आप देखेंगे ये Pop-up View में आ चुका है और मैं कहीं से भी इसको मूव आउट करूंगा तो ये मूव आउट होना चालू हो जाएगा। आप कोई सी भी ऐप में हो, ज़रूरी नहीं इसमें हो, लाइक आपने कैमरा ही ओपन करा हो, आपको उसको Split Screen में करना है तो ये भी यहाँ पर Split Screen View में ओपन हो जाएगा। आप देख रहे होंगे ये भी यहाँ पर Split Screen में ओपन हो चुका है। ऐसे ही अगर आपको उसको पॉपअप में करना हो तो आप यहाँ से इसको यूज करेंगे तो वो पॉपअप में भी आ जाएगा। आप देख सकते हैं ये पॉपअप में भी फर्क कर रहा है। कोई सी भी ऐप में जो भी Split Screen View ऐप, जो भी Split Screen View को सपोर्ट करती है या Pop-up View को सपोर्ट करती है, सब वहां पर बहुत ही क्विकली, बहुत ही ईजिली वहां पर खुल जाएगी। आप देख सकते हैं सिंपली मैं यहाँ से यूं करूंगा और ये Pop-up View में यहाँ पर खुल चुका है। ऐसे ही अगर मुझे इसको Split Screen View करना है, आप देखेंगे सिर्फ दो फिंगर से मैं यहाँ पर स्वैप करूंगा और ये यहाँ पर यूज हो गया। आप देख रहे होंगे कितनी इजीली हो चुका है। अब इसको इनेबल करना कैसे है, इसको इनेबल करने के लिए आपको करना क्या है, यहाँ जाना है आपको मोबाइल की सेटिंग पे। मोबाइल की सेटिंग पे जाने के बाद नीचे की तरफ आएंगे, आपको जाना है एडवांस फीचर वाला ऑप्शन दिख रहा है, आपको उसमें जाना है। उसमें जाने के बाद आपको ऊपर ही सबसे ऊपर मिल रहा है लैब वाला ऑप्शन, आप देख रहे होंगे इस लैब वाले ऑप्शन पे जाना है। यहाँ जाने के बाद आपको नीचे मिलेगा स्वाइप फॉर Pop-up View, आपको इस पर क्लिक करना है और इसको ऑन कर लेना है। ये आपको मिलेगा, इसको ऑन कर लेना है। और ये आपको डेमो भी दिखा रहा है भाई इसको कैसे यूज करना है। आप देख रहे होंगे वो आपको डेमो करके भी बता रहा है कैसे आपको यूज करना है। इसी के नीचे मिलेगा आपको Split Screen के लिए, तो वो भी बता रहा है कि Split Screen View को आपको कैसे इनेबल करना है और कैसे उसका यूज कर पाएंगे। आपको इनेबल करने के लिए सिंपली टू फिंगर से इसको ऊपर के स्वाइप करेंगे तो ये Split Screen View पे वर्क करने लग जाएगा। Pop-up View में करना है तो दोनों में कहीं से भी तरह से आप इसको यहाँ करेंगे तो उसके लिए आपको पहले दूसरा विंडो खोलना पड़ेगा। आप कहीं से भी इसको ड्रैग करेंगे तो ये Pop-up View में आ जाएगा।
तो ये Pop-up View में आ जाएगा। तो ऐसे यहाँ पर इसका वर्क कर सकते हैं। मुझे तो ये फीचर बहुत बेस्ट लगा। उम्मीद है कि दोस्तों आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you. दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक जरूर करें, और अगर आपको लगता है उसमें मेरी कुछ कमी है तो डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या फिर आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम और फेसबुक पे डीएम करके ही पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज यार चैनल को Subscribe कर लेना, और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर लेना, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।